बीते दिनों Mumbai के Ghatkopar में एक आंधी आती है, जिससे न सिर्फ वहां मौसम में बदलाव होता है बल्कि चौदह परिवारों के चिराग भी उजड़ जाते हैं। अब ऐसे में सवाल यह है कि इसे सिर्फ हम एक असामयिक मौसम का मिजाज मानकर, इसे केवल अखबारों के हेडलाइन के रूप में पढ़कर देखकर आगे बढ़ जाएं, या फिर इस चूक पर, इस मानवीय चूक पर विचार कर इसके संबंध में एक ठोस नीति के बारे में सोचते हुए मानवीय संवेदना का परिचय दें। तो नमस्कार, मेरा नाम है अमिताभ और drishti ias की इस नई वीडियो में स्वागत है आपका। Mumbai में हुई इस घटना में सौ फीट का एक hoarding एक सार्वजनिक स्थल, एक पेट्रोल पंप पर गिरता है और वहां पर चौदह परिवारों के चिराग उजड़ते हैं, चौदह लोगों की मृत्यु होती है, सत्तर से ज्यादा लोग घायल होते हैं। ऐसे में यह सवाल प्रासंगिक है कि क्या यह कार्रवाई सिर्फ बदलते मौसमों के मिजाज का परिणाम है या इसके पीछे कोई मानवीय चूक है, नियमों की अनदेखी है। तो आज के संदर्भ में इसी को हम समझने की कोशिश करेंगे। आज का संदर्भ इसी पर केंद्रित है। Mumbai hoarding हादसा वास्तव में क्या हुआ, इसके सभी पहलुओं को समझने की कोशिश करेंगे। खबर क्या है, चर्चा में क्यों है, क्या पहले भी इस प्रकार की घटनाएं हो चुकी हैं, ये पहले से होती हुई घटनाओं के सिलसिलेवार क्रम में ही क्या उसकी पुनरावृत्ति है? अगर ऐसा है तो यह हमारे लिए और शर्म की बात है, विचार करने की बात है। क्या कहते हैं नियम इस संबंध में? अगर कुछ नियम बने हैं तो उन नियमों में क्या प्रावधान किए गए हैं, उन नियमों को क्या हमेशा उनका अनुपालन होता है? अगर नहीं होता है तो इस विषय में क्या और ठोस नियम, एक ठोस कानूनी ढांचा बनाने की जरूरत है। रेलवे निकाय के बीच में हमेशा विवाद होते रहे हैं, अर्थात जो नगर निकाय होते हैं और रेलवे, इस प्रकार के जो डिस्प्यूट होते हैं विज्ञापनों को लेके वो पहले से चले आ रहे हैं, उसको समझने की कोशिश करेंगे। किसका पक्ष इसमें भारी है, किसकी बात सही है, क्या आगे की राह हो सकती है, उस राह पर भी विचार करेंगे। और अंत में एक अभ्यास प्रश्न होगा जिसकी जिम्मेदारी आपकी होगी इसका जवाब देने की, अपना सुझाव देने की। सामान्य अध्ययन के प्रश्न पत्र दो और चार दोनों ही दृष्टिकोण से यह संदर्भ महत्वपूर्ण है। एथिक्स के पेपर के लिहाज से भी यह संदर्भ आपके लिए महत्वपूर्ण है। तो सबसे पहले बात खबर की करेंगे। खबर फर्स्ट पोस्ट, पोस्ट की है कि Mumbai hoardings collapse, how death by illegal banners is not a new menace in India. दरअसल घटना ये हुई कि Ghatkopar Mumbai का एक उपनगरीय इलाका है जहां पर सौ फीट का एक ऊंचा hoarding गिरता है जिसमें चौदह लोगों की जान जाती है, चौहत्तर लोग घायल हो जाते हैं। और ऐसी दशा में वहां पर वहां के मुख्यमंत्री आते हैं और एक संरचनात्मक ऑडिट की बात कहते हैं, फिर वो चले जाते हैं। उसके बाद संबंधित जो विज्ञापन करने वाली जो कंपनी थी उस कंपनी के ऊपर, साथ ही साथ आप देख सकते हैं कि राज्य रेलवे पुलिस के ऊपर और Mumbai नगर निगम का जो विभाग है उसके ऊपर एफआईआर दर्ज करा दी जाती है। अब क्या सिर्फ इन कागजी कार्रवाइयों के होने तक हमारी जिम्मेदारी सीमित है या इसके आगे भी हमारी कुछ जिम्मेदारी बनती है? सभी पहलुओं को समझेंगे चर्चा में होने के इस कारण पे, इस गंभीर विषय पर विचार करने के साथ साथ।
दरअसल इसके पूर्व भी जो घटनाएं हुई हैं उसको एक बार देखना जरूरी है, क्योंकि यह मुद्दा हमारे और आपके घर में हुए उस अनहोनी से जुड़ा है। इससे हम तब तक इस पर विचार नहीं करेंगे जब तक हमारे या आपके घर में कोई प्रभावित नहीं होता है। हम मानव हैं और हमारी एक संवेदना है हर एक उस नागरिक के प्रति जो इस प्रकार की घटनाओं से आहत होता है। तो इसमें पूर्व की जो घटनाएं उस पर अगर नजर डाली जाए तो सितंबर 2023 की एक घटना हुई। उत्तर पश्चिमी दिल्ली जो राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र है उसमें यहाँ पर नांगल लोई बस डिपो के पास एक तिहत्तर वर्षीय व्यक्ति हैं, उनकी इसी प्रकार के एक होर्डिंग के गिरने से मृत्यु हो गई थी। जून 2023 में तमिलनाडु में कोयम्बटूर में स्टील की एक होर्डिंग गिरती है जिसमें तीन लोग काल के गाल में समा जाते हैं। अप्रैल 2023 में पिंपरी चिंचवड़ टाउनशिप पुणे में सर्विस रोड पर लोहे की एक होर्डिंग थी जिसके गिरने से पांच लोग यहां भी मृत्यु के गर्त में चले जाते हैं, मृत्यु के गर्भ में चले जाते हैं, इनकी मौत हो जाती है। सितंबर 2019 में Chennai में 23 वर्षीय IT कर्मचारी सुभाश्री की मृत्यु होती है। अवैध बैनर गिरता है, उस अवैध बैनर के चपेट में आते हैं और उसके बाद एक ट्रक से कुचले जाते हैं। इस बैनर से भी प्रभावित होने वाले लोग रहे हैं। ये इस बात की तरफ संकेत कर रहा है कि सिर्फ होर्डिंग ही इसके लिए जिम्मेदार अकेली नहीं है। आगे अगर देखें तो नवंबर 2017 में 30 वर्षीय एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर जो हैं रघुपति कंडासामी, जिनका नाम था, तमिलनाडु के कोयम्बटूर में उनकी मोटरसाइकिल एक सड़क पर लगाए गए अस्थायी लकड़ी के होर्डिंग से टकराती है और टकना, टकराने की वजह से इनकी भी मौत हो जाती है। तो ये वो घटनाएं हैं जो ये बात बताती हैं कि ये कहीं ना कहीं नियमों की अनदेखी हो रही है, कहीं ना कहीं जो वैध तरीका है उसको नहीं अपनाया जा रहा है, अवैध तरीकों को अपनाया जा रहा है, नियमों को ताक पे रखा जा रहा है, लापरवाही हो रही है। और ये बात मैं नहीं कह रहा हूं, ये बात हाईकोर्ट के टिप्पणी में भी कही गई कि इन घटनाओं के, इन बैनर्स के, इन होर्डिंग्स के जो बहुतायत है, नियमों की अनदेखी है, इसको करने में राजनीतिक हस्तक्षेप भी एक प्रमुख कारण है। तो इनकी वजह से ये घटनाएं देखने को मिली। तो ये अभी जो घटना Mumbai में हुई, वहां की मौसमी घटना की वजह से एक बड़ी होर्डिंग, एक विशाल होर्डिंग गिरती है, एक पेट्रोल पंप के ऊपर गिरती है और पेट्रोल पंप की छत जो एक मजबूत छड़ों के हिसाब से ढाली गई मजबूत छत होती है, उसको तोड़ के वो नीचे जाती है। आप अनुमान लगा सकते हैं उस बिल्डिंग, उस होर्डिंग की साइज क्या होगी, उसका वजन क्या होगा। इस बात को समझना यहाँ अब जरूरी इसलिए हो जाता है क्योंकि हम जब तक नियम नहीं जानेंगे कि नियम क्या कहता है, तब तक हमको ये बात समझ नहीं आएगी कि इसमें किस प्रकार की लापरवाही है। दरअसल आप देखें, इसकी जो जिम्मेदारी है वो किसकी होती है, सबसे पहले ये बात आपको बता दें तो सरकार ने इसकी जिम्मेदारी दे रखी है जो नगर निकाय होते हैं उसको। और नगर निकाय क्या करता है, किसी भी एजेंसी को ये जिम्मेदारी सौंपता है इस प्रकार के होर्डिंग्स के माध्यम से जो विज्ञापन होते हैं उसको करने की।
अब Mumbai में आप देखिए कि विज्ञापनों के एक ऐसे प्रदर्शन से संबंधित प्रावधान था जो एमएमसी अधिनियम 1888 की धारा 328 और धारा 328 ए की तहत इस प्रकार का प्रोविजन किया गया था कि ऐसे जो भी विज्ञापन लगाए जाएंगे वो इस नियम के अनुसार लगाए जाएंगे। तो ये काफी पुराने नियम थे, समय के हिसाब से इसमें बदलाव करने की आवश्यकता थी जो समय समय पर किए गए, लेकिन वो अपेक्षित बदलाव नहीं हुए या जो बदलावों का प्रावधान किया गया तो उस हिसाब से उनका अनुपालन नहीं हुआ। सोचने की बात यह है। आइए एक नजर डालते हैं। दरअसल जो स्वीकार्य आकार था, बाद में इसमें नियमों में कुछ बदलाव हुए, 2003 में संशोधन हुआ, 2015 में हुआ, 2024 में हुआ। तो जो मूल मूल मोटा मोटी जो बातें हैं वो आपके सामने हम रखेंगे। इसमें ये जो आकार की बात की गई है होर्डिंग्स के, ये कहा गया कि 40 गुणे 20 फीट का आकार होना चाहिए, एक सामान्य आकार की बात की गई होर्डिंग्स के। और ये कहा गया कि एक्सेप्शनल कंडीशन में अगर वो इमारत जो संरचनात्मक रूप से काफी मजबूत है तो उस दशा में आप इसके आकार को 60 गुणे 20 भी रख सकते हैं, लेकिन सामान्य रूप से 40 गुणे 20 का जो आकार है वही स्वीकार किया गया। सड़क के पास यह कहा गया कि किसी भी प्रकार की होर्डिंग 40 फीट की ऊंचाई से अधिक पर नहीं होगी, क्योंकि सड़क अगर इस प्रकार का हादसा होता है 40 फीट से ऊंची ऊंचाई की अगर होगी ये होर्डिंग तो वो गिरेगी तो अधिक एरिया को कवर करेगी, सड़क को क्रॉस करके वो जाम करने की स्थिति भी हो जाएगी, साथ ही उससे कुछ अनहोनी होने की भी आशंकाएं ज्यादा होंगी। साथ ही दो होर्डिंग्स के बीच की न्यूनतम दूरी की बात की गई तो 20 मीटर से कम नहीं होनी चाहिए, अर्थात इनके बीच की दूरी ज्यादा होनी चाहिए। स्टॉप लाइन जहां भी होंगी वहां पर 25 मीटर के भीतर किसी भी प्रकार के विज्ञापन की अनुमति नहीं दी गई है। और यह कहा गया कि जो सड़क सुरक्षा है उसको ध्यान में रखना सबसे प्रबल कंडीशन है। साथ ही पैदल चलने वालों के लिए जो सुविधा है, चाहे वो सड़क सुरक्षा हो या पैदल चलने वाले लोगों की सुविधा हो, इन दोनों को सबसे प्राथमिक रूप से स्थान दिया जाएगा और इससे समझौता नहीं किया जाएगा जहां भी सड़क की सुरक्षा प्रभावित होगी या पैदल चलने वाले लोगों की सुविधा प्रभावित होगी। साथ ही 2017 में बॉम्बे हाईकोर्ट के द्वारा महाराष्ट्र सरकार और सभी नगर निगमों को एक निर्देश दिया गया। निर्देश में क्या कहा गया? ये कहा गया कि जो सार्वजनिक स्थान है वहां पर अवैध होर्डिंग्स न लगाई जाएं, अर्थात अवैध वही होर्डिंग्स होंगी जो उपरोक्त नियमों का पालन नहीं कर रही हैं। यह भी कहा गया कि राजनेताओं की जो भागीदारी है उसको हाईकोर्ट ने एक्सेप्ट किया। वो जानती थी, हाईकोर्ट के सामने भी जो तथ्य आए उसके आधार पर उन्होंने स्वीकार किया कि अमूमन ऐसी कंडीशन में ऐसी होर्डिंग्स देखी गई जो पॉलिटिकल होती थी, जिसमें बड़े बड़े राजनेताओं के जो तथाकथित समर्थक होते थे वो बड़ी बड़ी होर्डिंग्स लगाते थे, जिनको हमारे लोकतंत्र के ये रक्षक मुस्कुराकर इग्नोर करते थे नियमों को, और उस पर उन्हें उनको रोकना चाहिए तो उस पर वो खुश होते थे या नियमों की अनदेखी होती रही। तो यहां पर कोर्ट ने भी इस बात को स्वीकार किया कि राजनेताओं के द्वारा जो हस्तक्षेप इसमें नहीं किया गया, अर्थात उनके एक्सेप्टेंस को मान लिया गया, ये एक बड़ी समस्या थी। फिर भी पिछले साल ये कहा गया कि अगर अवैध होर्डिंग्स पर कार्रवाई नहीं होगी तो ये एक चिंता का विषय है।
ये बात माननीय कोर्ट के द्वारा भी इंगित की गई। आगे अगर आप देखें तो उच्च न्यायालय द्वारा होर्डिंग्स के प्रसार के संबंध में कुछ कड़े निर्देश दिए गए। इसमें सिर्फ राजनीतिक दल ही आगे नहीं थे, बल्कि विभिन्न धार्मिक जो संगठन थे या जो वाणिज्यिक इकाइयां थी, वो अपने उत्पादों को लोगों के सामने बड़ा और गरिमामयी दिखाने के लिए बड़ी-बड़ी होर्डिंग्स लगाते हैं। तो इसमें नियमों की अनदेखी होती रहती है। विज्ञापन के माध्यम से व्यक्तिगत लाभ कमाना उनका लक्ष्य होता है और ऐसे में सार्वजनिक स्थानों का शोषण वो करते हैं, जिसको कोर्ट ने कहा कि जो सार्वजनिक स्थान है, जो आम जन से जुड़े हुए हैं, ऐसे स्थानों का शोषण बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। इस पर ध्यान दीजिए, ये चिंताजनक है। अब ऐसे में जो फुटपाथ हो गया, स्ट्रीट लाइट हो गई या सड़कें हो गई, इनके उपयोग करने की अनुमति, अनुमति नहीं दी गई। और विशेष रूप से यह कहा गया कि जो पैदल चलने वाले और सड़क के अन्य उपयोगकर्ता हैं, उनके लिए किसी भी प्रकार का अगर खतरा होता है तो उसको ध्यान में रखना सबसे प्रबल कंडीशन है, सबसे पहले इसके बारे में सोचना होगा। लेकिन इन सारी चीजों को इग्नोर किया गया, इसीलिए इस प्रकार की घटनाएं आए दिन होती रहती हैं। अगर हम इन नियमों की अनदेखी नहीं करते तो इस प्रकार की घटनाएं देखने को नहीं मिलती। इसके लिए अन्य जगहों पर भी धीरे-धीरे जागरूकता बढ़ी, प्रयास हो रहे हैं, लेकिन आवश्यकता है उनके ठोस क्रियान्वयन का। Chennai में भी तमिलनाडु शहरी स्थानीय निकाय अधिनियम 2022 के माध्यम से प्रावधान हुआ। कर्नाटक बेंगलुरु में भी अनधिकृत फ्लेक्स और बैनरों पर प्रतिबंध लगा दिया गया। दोषी पाए जाने पर पचास हजार का जुर्माना भी करने का प्रोविजन यहां पर किया गया। बेंगलुरु के नागरिक निकाय द्वारा 2018 में सभी प्रकार के होर्डिंग्स पे प्रतिबंध लगाया गया, लेकिन यहां पर राजनीतिक इच्छा शक्ति की कमी की वजह से ये चीजें पूरी नहीं की जा सकी। तो इसमें कहीं ना कहीं इच्छा शक्ति की कमी एक प्रबल कमी है। ऐसे में आपने देखा होगा कि इस केस में भी रेलवे और नगर निकाय के बीच में विवाद है। रेलवे का यह कहना है कि हम जहां पर यह होर्डिंग लगती है, यहां पर विज्ञापन हो रहा है, जिस जमीन पर हमारी जमीन है उस पर नगर निकाय को किसी प्रकार का शुल्क वसूलने का या उसको विनियमित करने का अधिकार नहीं है। वहीं नगर निकाय कहता है कि आउटडोर विज्ञापन जहां भी होगा उसका विनियमन करने का अधिकार उसके पास है, लेकिन रेलवे इसको नहीं मानता। वैसे में सवाल उठता है, जैसा कि Mumbai वाले मामले में भी देखने में आ रहा है कि Ghatkopar में भी यही बात उभर के सामने आई है। दोनों अपने अपनी बातों को कह रहे हैं। ऐसे में कुछ पहले के निर्णयों को देखना जरूरी है। पहले का निर्णय आप देखें तो दिसंबर 2012 में इसी प्रकार का मामला मद्रास उच्च न्यायालय के पास गया, जहां पर Chennai नागरिक निकाय, Chennai के न्यायालय ने यह बात कहा कि जो नागरिक निकाय हैं, जो नगर निकाय हैं, उनको रेलवे की संपत्ति पर जो होर्डिंग्स होती हैं उनको विनियमित करने का, उनको रेगुलेट करने का अधिकार है। रेलवे को लिए अगर रेलवे के ऊपर ऐसा वो किसी भी प्रकार का शुल्क भी लगाते हैं तो रेलवे को वो शुल्क देना पड़ेगा। इसी प्रकार का एक आदेश उच्च न्यायालय के द्वारा 2015 में, अगस्त 2015 में उसकी पुनरावृत्ति की गई। तो ये बात तो समझ में आती है कि जो नगर निकाय होते हैं उनके पास ऐसा अधिकार होता है कि जब भी आउटडोर विज्ञापनों की बात होगी तो ऐसे विज्ञापनों पर वो विनियमन कर सकती है। तो अगर वो विनियमन कर सकती है तो जिम्मेदारी भी नगर निकाय की बनती है। इस प्रकार की अप्रत्याशित घटनाओं के साथ साथ सिर्फ दोषारोपण तक ही सीमित नहीं रहना चाहिए, जिम्मेदारी को लेने की भी बात में आगे आना चाहिए। यहाँ कहने का मूल मकसद ये था। दूसरी बात है कि आगे की राह क्या हो सकती है। गलतियों से ही इंसान सीख लेता है। अगर चूक होती है, अगर ये मसला जुड़ा है, मानवीय संवेदना का विषय है, हमारे आपके घरों में ये घटना हो सकती है, किसी के साथ ऐसी घटनाओं की पुनरावृत्ति न हो या इनको एकदम सीमित किया जाए, इसके लिए आगे की राह हो सकती है। क्या हो सकती है? तो सबसे पहले जरूरी है इसके लिए ब्यौरेवार सर्वे करने का, ऐसे एक निपुण लोगों की, एक दक्ष लोगों की ऐसी टीम बनाई जाए, ऐसे समूहों का गठन किया जाए जो कि उचित स्थानों का सर्वे करे, ऐसे स्थानों को निर्धारित करे जहां पर उस जगह को उचित माना जाए, उसके आकार को तय किया जाए, उसका प्रारूप कैसा हो, उस पर भाषा किस प्रकार की लिखी जाए, क्योंकि जो विज्ञापन पर लिखी जाने वाली भाषा है, एक समाजशास्त्रीय एंगल भी उसका है कि उस भाषा का एक बड़े जनमानस पर गहरा प्रभाव पड़ता है, साथ ही उसकी चमक कैसी हो, उसकी वांछनीयता कैसी है, इन सभी पहलुओं पर यह टीम विचार करे। ऐसे दक्ष लोगों का एक समूह हो जो विचार करने के साथ साथ ये बताए कि ये ये चीजें होनी चाहिए। साथ ही ऐसी इमारतें, कई ऐसे बिल्डिंग्स आप देखते हैं जो कि पूरी की पूरी बिल्डिंग ही एडवर्टीजमेंट के लिए बनी होती है, तो ऐसी इमारतों को जो कि इस प्रकार की हैं, उसका जब निर्माण हो उसी टाइम पे उसको इस प्रकार से डिजाइन करना चाहिए कि उससे आसपास ट्रैफिक या आसपास के लोग या ट्रैफिक में किसी को कोई समस्या ना हो या आम जनजीवन उससे प्रभावित ना हो, उसकी डिजाइनिंग पर ध्यान देना चाहिए, उस, उसको इस प्रकार से डिजाइन करना चाहिए। राजनीतिक जो हस्तक्षेप है वो कम से कम हो। राजनीतिक लोग भी हमारे आपके बीच के ही होते हैं, उन्हें यह समझना चाहिए कि किसी भी के परिवार में किसी भी व्यक्ति के साथ होने वाली ये दुर्घटना उनकी अपनी संवेदना से जुड़ा हुआ प्रश्न है, इसलिए राजनीतिक अहस्तक्षेप होना चाहिए। उन्हें अपने ही प्रशंसा में लगाई गई होर्डिंग को अगर वो नियमों की अनदेखी करती है तो वहां पर निषेध करने की आवश्यकता है। साथ ही एक राष्ट्रव्यापी नीति बनाई जानी चाहिए, एक मॉडल के तौर पर उसी नीति को भले ही स्टेट अपने अपने यहाँ लागू करे, तो आवश्यकता है इस दिशा में गंभीर होके एक कानूनी ढांचा बनाना, न सिर्फ एक कानूनी ढांचा बल्कि हमें, आप, सरकार, सबको समान भागीदारी के साथ इस दिशा में आगे बढ़ना। तो उम्मीद है आपको यह संदर्भ समझ में आया होगा, आप अपनी जिम्मेदारी भी समझेंगे। चलते हैं आज के अंतिम परिपाटी अभ्यास प्रश्न की तरफ। तो आज का अभ्यास प्रश्न जिसकी जिम्मेदारी आपकी है, आपके लिए है कि निम्न में से कौन सा ऐसा प्रयास है जिससे होर्डिंग से होने वाली दुर्घटनाओं को रोका नहीं जा सकता है। ब्यौरेवार सर्वे के द्वारा दक्ष लोगों के समूह का गठन कर, राजनीतिक हस्तक्षेप बढ़ाकर, या इनमें से कोई नहीं। तो उम्मीद है आप सही और सटीक जवाब जरूर देंगे। लड़ते रहें, अपने लक्ष्य की ओर बढ़ते रहें।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।